मशुहूर बॉलिवूट कॉमेडियन राजपाल यादव एवं उनकी पत्नी राधा यादव को दिल्ली की एक अदालत ने धोखा धड़ी के मामले में दोशी करार दिया है। राजपाल यादव ने फिल्म अता पता लापता के लिए एक बिजनस्मेन से वर्स 2010 में 5 करोड रुपए लिये थे। इन रुपियों की लेंदेन को लेकर एक एगरिमेंट भी हुआ था। उस समय के बाद राजपाल यादव को 5 करोड रुपए व्याद समेद वापस करने थे जब रुपए वापस करने का समय आया तो राजपाल यादव ने रुपए वापस करने से मना कर दिये। इससे नाराज बिजनस्मेन ने दिल्ली के एक अदालत में उनके खिलाप मामला दायर कर दिया है। इसी मामले की सुनवाई के बाद आज दिल्ली की अदालत ने राज करोड रुपए के साथ ही तीन करोड रुपए व्याज के भी लोटाने का आदेश दिया है इस पूरे मामले पर राजपाल यादव और उनकी पत्नी को आगामी 23 अप्रेल के दिन सजा सुनाई जाएगी मुंबई से स्रीश उपाध्याय खबरदार